मुकेश अंबानी और नीता अंबानी के बेटे के प्री वेडिंग वैश में सितारों का मेला लगा हुआ है। माया नगरी में इस वक्त सन्नाटा पसर गया है। मुंबई से एक एक स्टार जामनगर की सरजमी पर उतर चुका है। स्टार्स ही नहीं, उनके बच्चे भी अंबानी के इस ग्रैंड फ़ंक्शन का हिस्सा बनने के लिए आ चुके हैं। दुनिया भर की सबसे बड़ी हस्तियाँ इस बैश में शामिल हो चुकी हैं। लेकिन इस फ़ंक्शन से उस परिवार की लेडीज़ गायब हैं, जिनसे अंबानी परिवार के सबसे अच्छे रिश्ते हैं। बच्चन परिवार की कोई भी लेडी अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के प्री वेडिंग में नहीं पहुँची। अंबानी और बच्चन के रिश्ते किसी से छिपे नहीं हैं। ये रिश्ते मुकेश अंबानी के पिता धीरू भाई अंबानी के दौर से चले आ रहे हैं। आज तक अंबानी परिवार में कोई भी ऐसा फ़ंक्शन नहीं हुआ जिसमें बच्चन परिवार की बहुएँ ना शामिल हुई हों। लेकिन इस बार लोग अचंभे में हैं, क्योंकि जामनगर में ना तो Aishwarya Rai बच्चन आई और ना ही उनकी सास Jaya Bachchan पहुँची। ऐश्वर्या की बेटी आराध्या भी जामनगर नहीं आई हैं। अमिताभ बच्चन और अभिषेक सभी स्टार से दो दिन पहले ही जामनगर पहुँच गए थे। अंबानी के हर फ़ंक्शन में बच्चन परिवार के सिर पर बड़ी जिम्मेदारियाँ होती हैं। ईशा अंबानी की शादी में अमिताभ ने ही फेरे के वक्त मंत्र पढ़े थे तो वहीं आकाश अंबानी की शादी में बच्चन परिवार ने अपने हाथों से मेहमानों को खाना परोसा था। लेकिन अब ये बात किसी के गले से नहीं उतर रही कि बच्चन परिवार की कोई भी लेडी अंबानी के इस फ़ंक्शन में शामिल होने नहीं आई है। पिछले दिनों ऐसी खबरें थी कि ऐश्वर्या की उनकी सास जया से बिल्कुल नहीं बन रही। कहा तो गया कि ऐश्वर्या जया की वजह से बच्चन का बंगला छोड़कर अपनी मां के साथ रहने चली गईं। अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इसी कलह के चलते ऐश्वर्या और जया इस प्री वेडिंग फ़ंक्शन में शामिल नहीं हुई। बच्चन परिवार की कलह अब खुलकर ऐसे मौके पर दिखने लगी है। पूरा बच्चन परिवार हमेशा से अंबानी के छोटे से छोटे फ़ंक्शन का हिस्सा बनता रहा है, लेकिन इस बार पहला मौका आया है जब बच्चन परिवार की एक भी लेडी अंबानी के फ़ंक्शन में नहीं पहुँची। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood pe charcha.